हेलो दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके लिए साल 2024 कैसा रहने वाला है। जो आपको बताएंगे वो जानकारी चंद्र राशि पर आधारित होगी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साल 2024 के अंदर बड़े-बड़े ग्रह, लंबी दूरी के ग्रह यानी कि देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज, राहु व केतु और स्पेशली केतु महाराज, ये आपकी राशि को किस प्रकार से फल देने वाले हैं, ए टू जेड जानकारी हम हासिल करेंगे। साल 2024 के लिए आपका समय कैसा रहेगा। वैसे तो 2020, 21 और 22 आपके लिए उतना ज़्यादा खास नहीं था। एक तो शनि की ढैया भी लगी हुई थी, तो ऐसे में आप लोगों के लिए साल 2024 स्पेशली आपके लिए कैसा रहेगा, मैं आपकी राशि को किस प्रकार से बताने वाला हूं और कौन से ऐसे शुभ काम हैं जो कि आप, आप, आपके बनने वाले हैं और 2024 के अंदर ग्रहण के गोचर आपकी राशि को किस तरीके से चमकाने वाले हैं। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बताएं, जो भी जानकारी है वो चंद्र राशि पर आधारित है और नाम राशि पर, लग्न राशि पर आप देख सकते हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको सबसे बड़े खास शुभ समाचार आपके लिए लेकर आया हूं। जी हाँ, टाइटल में और आपने देखा कि केतु 2024 में नई कहानी, नई कहानी की शुरुआत करने वाला है। जी हाँ, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें क्योंकि एक लंबे समय के बाद अब आपकी किस्मत खुलने वाली है और ऐसे में अब साल 2024 में ताबड़तोड़ धनवर्षा आपकी राशि पर होने वाली है। नौ के नौ ग्रह मिलकर करेंगे आपके ऊपर धन की वर्षा। हाँ, हमारी बात यह आप नोट करके रख लेना। इसके पीछे का क्या कारण है, क्या लाभ मिलेंगे, किस ग्रह से आपको लाभ की प्राप्ति होगी, कौन से काम आपके बनने वाले हैं और केतु महाराज का राशि परिवर्तन आपके लिए कैसा रहेगा आने वाले डेढ़ वर्ष के लिए। जी हाँ, क्योंकि 31 अक्टूबर 2023 से केतु ने राशि का परिवर्तन कर लिया है और केतु महाराज निकल चुके हैं और अभी भी आ गए हैं। ऐसे में आप लोगों के लिए अब डेढ़ साल यानी कि सत्रह, सत्रह जनवरी 2025 तक, 24 का पूरा साल और साल 2025 के जनवरी महीने तक यह कन्या राशि, बुध की राशि में राहु और केतु दोनों ग्रहों का राशि परिवर्तन हो चुका है। ऐसे में सबसे पहले आपको बता दूं कि आने वाला जो समय है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। बिल्कुल 2024 ऐसा नहीं है कि आपको खाली बैठना है। इस साल एक एक दिन आपके लिए बेहद ही कीमती साबित होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्या प्रभाव आपकी राशि पर केतु के राशि परिवर्तन का पड़ने वाला है, यह मैं आपको बता देता हूं।
आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दूंगा तो वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखिएगा। उससे पहले माता भद्रकाली के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माँ भद्रकाली, जय माँ अम्बे जरूर लिखिएगा। जिसके साथ भी माता भद्रकाली का आशीर्वाद होता है उनके जीवन में कष्ट और बाधाएं दूर दूर तक नजर नहीं आती हैं। माता रानी स्वयं उन भक्तों की रक्षा करती हैं, इसलिए जय माँ भद्रकाली, माँ मेरी रक्षा करो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। अब चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि केतु महाराज चल रही थी और राहु चल रहे थे मेष राशि में, यानी कि आपके कुंडली के सातवें घर में राहु बैठे हुए थे और केतु भी, अब केतु भी जो है वो आपकी राशि में थे, जिसकी वजह से बीते डेढ़ वर्ष में राहु केतु का शुभ फल आपकी राशि को नहीं मिल पाया। क्या कारण रहे? बड़ा कारण तो यही था कि आपके कुंडली के सातवें घर में राहु का बैठ जाना और साथ में गुरु चंडाल दोष भी बना हुआ था। अब गुरु चंडाल दोष भी खत्म हो गया, यानी कि देवगुरु की जो पावरफुल, पावरफुल जो शुभ दृष्टियां हैं, अमृत दृष्टियां हैं, वह सीधे आपकी राशि में भी पड़ रही हैं। सीधी दृष्टि और उनकी पांचवीं, सातवीं, नौवीं दृष्टि भी आपके घर में जुड़े लाभ आपको मिलने वाला है, यानी कि साल 2024 में घर से जुड़े लाभ आपको मिल सकता है। तीसरे घर से जुड़े लाभ शुभ भी आपको लाभ दिलवाएंगे। ऐसे में साहस, पराक्रम, कॉन्फिडेंट तो बढ़ेगा ही, यात्राओं से लाभ मिलने लगेगा। स्पेशली छोटी यात्राओं के साथ आपको लाभ मिलेगा। वहीं आपके छोटे भाई बहन के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ योग भी बनेगा। ऐसे में अब आपकी राशि के नए कनेक्शन, नए रिलेशन बनने वाले हैं। डिसीजन लेने की पावर बढ़ने वाली है, बिल पावर बढ़ने वाला है, स्ट्रॉन्ग डिसीजन आपकी राशि लेने वाली है। लाभ भाव पर जब शुभ दृष्टि पड़ेगी तो गुरु की आर्थिक स्थितियां मजबूत होंगी, बड़े-बड़े और इसी के साथ आपको बड़े-बड़े लाभ, बड़े-बड़े खुशियों के सौगात मिलेगी। बड़े भाई से लाभ, उच्च अधिकारियों से लाभ दिलवाएगा। और यहाँ पर आपको बताएंगे कि देवगुरु की जो यह सीधी दृष्टि आपकी राशि पर है, यह आप लोगों को, कलाकार अगर आप हैं तो कलाकारों को चमकाने वाली है, यानी कि पब्लिसिटी, प्यार, नाम और फेम, दौलत, शोहरत आपकी राशि को मिलने वाला है। सबसे पहले आपको बता दें कि आगामी छः महीने के अंदर यानी मई 2024 तक देवगुरु मंगल की राशि में, मेष राशि के अंदर मित्र राशि में आपके सेवंथ हाउस में केंद्र बने रहेंगे और यहाँ से धन वर्षा करते रहेंगे। गुरु का आशीर्वाद तो मिलेगा और अगले छः महीने तो जमकर मिलेगा। उसके बाद एक साल देवगुरु बृहस्पति धन भाव को देखते हैं, धन धन्यवाद को देख धन्यवाद को देखते हैं, ठीक है। ऐसे में धन वर्षा ही आगे भी करते रहेंगे, लेकिन गुरु का जो सबसे ज़्यादा शुभ फल मिलना है वो आपकी राशि को अगले छः महीने के अंदर मिलना है। आज मैं जो बात करूंगा ओवरऑल शनिदेव की बात की जाए तो शनिदेव की भी बात करूंगा, क्योंकि शनिदेव जो कि इस वर्ष से आपकी राशि से पंचम भाव में बैठकर कुंभ राशि सब राशि मूल त्रिकोण लाभ राशि में बैठे बैठकर त्रिकोण का राज्य राज्यों को बना रहे हैं, राजयोग को बना रहे हैं। ऐसे में यह शनि महाराज अब आगे भी मार्गी भी हो चुके हैं, सीधी चाल में भी आ चुके हैं। ऐसे में 2023 की शुरुआत तो आपको अच्छे फल नहीं मिले हैं, मुझे पता है 2023 जो ये साल था वो आपके लिए अच्छा नहीं था, लेकिन बेफिक्र रहें क्योंकि अब 2024 आपके अंदर आपके ऊपर ज़बरदस्त पैसों की बरसात शनिदेव करेंगे। पहले क्या कारण था? पहले सबसे बड़ा कारण था कि आपके केतु आपकी राशि में थी, जिसकी वजह से खर्चे बढ़े हुए थे, स्वभाव में एग्रेसिव आपका स्वभाव बना हुआ था, जल्दबा-, जल्दबाजी वाला स्वभाव भी था, और केतु की पांचवी दृष्टि पड़ रही थी आपके पंचम भाव पर, यानी कि शनि महाराज पर। शनिदेव इस वजह से ज़्यादा शुभ नहीं कर पाए। लेकिन आपको बता दें कि साल 2024 और 25 ये दोनों के दोनों यानी कि लगभग डेढ़ वर्ष, अगला जो है वो डेढ़ वर्ष, इसमें शनिदेव आपकी राशि को बड़े बेहतरीन पंचम फल देंगे। पंचम भाव से जुड़े सभी शुभ फल आपकी राशि को मिलने वाला है, यानी कि आपकी लव लाइफ, आपको संतान सुख, आपके स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट, जुआ, सट्टा, लॉटरी से लाभ, गुप्त धन की प्राप्ति, बुद्धि, नेम, फेम या अच्छा ज्ञान, एजुकेशन यानी विद्यार्थियों के लिए भी बड़ा जबरदस्त रहेगा। शनि का गोचर आगामी डेढ़ वर्ष के लिए शनिदेव बहुत बेहतरीन फल देंगे, यह मैं आपको एडवांस में बता रहा हूं। और अब मैं चलता हूं सीधे केतु पर, क्योंकि यहाँ पर जो आपको टॉपिक है ये केतु से जुड़ा हुआ है और केतु जो है वो राहु के बिल्कुल डिफरेंट हैं। राहु माया भी है, बहुरूपिया भी है, झूठ बोलता है, अधर्मी है, अनैतिक है, चालबाज है, चालक, चा, चालाक ग्रह, चालाक ग्रह है, धोखेबाज है, लेकिन केतु ऐसा नहीं है, यह बिल्कुल डिफरेंट है। ये तो एक धर्मी है, दूरदर्शी है, साहसी है, स्पष्टवादी है और ऐसे में इनका जो असर होता है वो राहु से भी ज़्यादा शुभ फल का होता है। यानी राहु जब चले चलाएं कामों को रुका देता है और केतु महाराज जब शुभ फल देने पर आए तो राहु यह राहु से ज़्यादा धन देने में सक्षम है, यह लॉटरी लगने में सक्षम है, रंग रंग से राजा बनाने में सक्षम है और फर्श से हर्ष तक ले जाने में सक्षम है। ऐसे में अब यह केतु महाराज आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फल देंगे आगामी डेढ़ वर्ष में और राहु के साथ मिलकर देंगे, यानी कि राहु केतु शनि गुरु गुरु यानी तीनों ग्रह, चारों ग्रह बड़े ज़बरदस्त, जिसमें कि गुरुदेव छः महीने टॉप का रिजल्ट, उसके बाद गुरु का जो फल है वह थोड़ा सा पैसों के लिए बहुत अच्छा रहेगा डेढ़ साल, लेकिन उसके बाद जो गुरु का फल है वो थोड़ा सा हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन अगले जो आपका समय है, अगला डेढ़ वर्ष में जो धन दौलत की बात करें तो राहु केतु गुरु शनि आपकी राशि को मालामाल करने वाले हैं। अब यह समझ लीजिए कि उनकी दृष्टि कहाँ पड़ेगी, बीते डेढ़ वर्ष में क्या प्रॉब्लम आएगी आपको, क्योंकि केतु की सीधी दृष्टि भी पड़ रही थी आपके सेवंथ हाउस पर। मैं मेरी बात से सहमत हूँ तो कमेंट जरूर करना।
तुला रा-, ये जो आपकी राशि है ये संतान सुख में भी कमी, अ, जो थी वो पूरी होंगी और संतान सुख भी आपको मिलेगा। पढ़ाई लिखाई वाले विद्यार्थियों को भी बहुत ही अच्छे नतीजे मिलेंगे। और लव, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ इसे आप पूरा ध्यान से देखिएगा कि आपके लिए जब सेवंथ हाउस में थे तो किस प्रकार से परिणाम आपको दे रहे थे। आपको जो है पढ़ाई लिखाई में विद्यार्थियों को मन नहीं लग रहा था, बहुत अच्छे नतीजे भी नहीं मिल पाए थे, लव रिलेशन भी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं था, उठापटक रही थी। स्टॉक मार्केट में अगर आप काम करते हो तो उनको भी नुकसान ही उठाना पड़ रहा था। लेकिन अब आ गया है आपका समय। अब शनिदेव और केतु की दृष्टि राहु और गुरु भरेंगे आपके धन के भंडार और भाग्य को खोलेंगे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कारण समझ लीजिए क्या है। आज मैं आपको कुछ सावधानियां भी बताऊंगा, इसलिए पूरा वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, समझने का प्रयास करिएगा और जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, अब केतु की दृष्टि से हट चुकी है आपकी राशि पर, आपके पांचवें भाव में, पांचवें और सातवें और नौवें, अ, घर में होता है, ठीक है, केतु की दृष्टि। अब भाग्य का धर्म का ज्ञान का, तीर्थ यात्रा का, विदेश से लाभ, धनी लोगों से लाभ और पिता से सुख की प्राप्ति करने का पंचम भाव, सप्तम भाव के बारे में बताया। नवम भाव के बारे में आपको बताएं तो यहाँ से केतु की दृष्टि आ चुकी है, यानी कि यह तीन घर आपको जमकर पैसा देंगे। अब सुनिए बड़ा खास क्या है, केतु आ गए हैं अपने उच्च स्थान में, ऐसे में अब जब तक यहाँ रहेंगे वह खर्चों को बढ़ाते हैं, लेकिन यह जब कन्या राशि में आएंगे तो यह perfect, practical, innovative, calculative, creative बनाते हैं। उसे स्थान में रहेंगे अपने, यानी कि आपकी राशि से बारहवीं स्थान के अंदर राहु की उच्च राशि में रहेंगे। राहु कन्या राशि में उच्च होते हैं, लेकिन केतु रहेंगे अपने स्थान में, यानी कि बारहवीं घर में, और राहु भी बैठेंगे आपके अपने उच्च स्थान में, छठे घर के अंदर, और ऐसे में बैठ चुके हैं, यानी कि यह तो राहु केतु सर्वश्रेष्ठ फल आपको देंगे, आपकी राशि को मिलने वाला है। सबसे ज़्यादा जो टॉप का फल होगा वह उच्च ग्रह के होते हैं। जी हाँ, जितना मान सम्मान चाहिए उतना मिलेगा, जितना नुकसान हुआ है सबकी भरपाई होगी, जितने कर्जे बढ़े थे उन सभी कर्जों को उतारोगे, सब चुकता करोगे, जितने कोर्ट कचहरी के मुकदमे बड़ी लड़ाई झगड़ा विवाद विवाद हुए हैं, परेशानी आई है, शत्रु बड़े हैं, सब खत्म होगा। जितनी बीमारियां आपको, अ, पकड़ी थी उन सभी शारीरिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। जितनी परेशानियां वैवाहिक जीवन में आ रही थी, विवाह नहीं हो पाया था, अब जाकर विवाह के योग भी बनेंगे, नए कामों की शुरुआत भी करोगे, दिनचर्या भी आपके काफ़ी अच्छी रहेगी और दिन प्रतिदिन धन की व्यवस्था हो पाएगी, धन के लाभ भी मिलेंगे और नए कामों की शुरुआत करोगे, आय के नए साधन भी बढ़ेंगे, यानी कहीं ना कहीं से पैसा आता रहेगा, चारों दिशाओं से पैसा आता रहेगा। पार्टनरशिप से भी आपको लाभ मिलेगा। यहाँ बड़ा बेहतरीन फैलाव की राशि है, आपको मिलेगा, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं कि इनकी दृष्टि कहाँ पड़ेगी और क्या सावधानी रखनी है। देखिए, केतु रहेंगे आपकी राशि में, बाद में घर अंदर नींद का थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, नींद का प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि आने वाले समय में आप लोगों के बहुत ज़्यादा चमकने वाले हैं और आपके पास टाइम नहीं हो और काम जो है वो आपका अब दिन रात चलता रहेगा, तो आपको नींद की थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपके बारे में घर में रहेंगे, बारहवें घर में रहेंगे। ऐसे में आपको बता दूं कि बड़े-बड़े काम आप करने वाले हो। नौकरी को लेकर आपकी चिंता खत्म होने वाली है। मनपसंद जगह ट्रांसफ़र होगी, अच्छे पैकेज वाली नौकरी भी मिलेगी। यहाँ जो व्यापारी वर्ग के जातक हैं उनको तो ज़बरदस्त लाभ होगा ही होगा। जो प्रोफेशनल हैं उनको भी करियर में बड़ा बेहतरीन अवसर मिलेगा। और कमर का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि आपकी राशि को, क्योंकि छठे भाव में राहु रहेंगे तो कमर का थोड़ा ध्यान रखिए। जो और काम करोगे तो उसमें जो है आपको थोड़ा सा जिम भी करना होगा, वेट ट्रेनिंग भी करनी होगी और उनको थोड़ा सा जल्दबाजी से बचना होगा। साथ में अब समझ लीजिए कि क्योंकि ये सावधानी भी बतानी है, तो यहाँ पर आ जाकर अब जाकर आपके लिए ज़मीन जायदाद भूमि वाहन के सुख मिलने का समय आ गया है, क्योंकि केतु की पांचवी दृष्टि पड़ेगी सीधे आपके चौथे घर पर, इसलिए परिवार का सुख मिलेगा, माँ का सुख मिलेगा, गाड़ी बंगला भूमि का सुख मिलेगा। यानी कि अगर रियल इस्टेट में पैसा फंसा हुआ था तो राजनीतिक में अच्छे उच्च पद मिलेंगे और कल कारखाने के क्षेत्र में लाभ और दोस्तों से लाभ होगा। यहाँ पर अगर आपको संपत्ति के बाद भी बात चल रही है तो वह सुलझ जाएगी। प्रॉपर्टी में अगर किसी प्रकार का निवेश करना चाहते हैं तो वह कर सकते हैं। प्रॉपर्टी के काम में पैसा और इंडस्ट्री में भी काफ़ी अच्छा पैसा कमाने का मौका मिलेगा। एक सावधानी आपको रखनी है, बोलवानी में थोड़ा सा बोल चाल की भाषा में थोड़ा सा पारिवारिक रूप से मिठास बनानी होगी। दूसरा आप समझ लीजिए कि आपकी जो है वो आपको गुप्त धन मिलने वाला है, क्योंकि नवीन दृष्टि रहेगी सीधे आपके अष्टम भाव पर, और अष्टम भाव से मिलता है गुप्त संबंध बनेंगे और ससुराल पक्ष से भी आपको लाभ मिलेगा और आपके जीवन में इस समय बहुत ज़्यादा खुशी की प्राप्ति होगी। आपको अपने बोलचाल की भाषा में थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। मान सम्मान भी आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके लिए ओवरऑल देखा जाए तो यह 2024 की शुरुआत और अंत ये दोनों बेहतरीन रहेंगे। साल 2024 आपके लिए टॉप क्लास रहेगा। राजयोग का सुख बन रहा है। यह आपको 2024 में इतनी ऊंचाई देने वाला है कि 2024 का जो एहसास है वो आपको आपके परिवार में और आपके जीवन में बहुत सारी लाखों करोड़ों खुशियां लेकर आने वाला है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आने वाले समय में और भी जान ज़्यादा जानकारी आपकी राशि को देने वाला हूं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगा तो कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय मां विंध्यवासिनी।